हेलो दोस्तों, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फंड की एनालिसिस करेंगे, DSP equity and bond fund. Fund को समझेंगे, उनका swp का एनालिसिस करेंगे। तो देखिए इस वीडियो में category, fund, swp, risk management इस फंड ने कैसा किया है, इन सब पर आपको डिस्कशन देखने को मिलेगा। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट है, ये Aggressive hybrid fund है। ओके, अब Aggressive hybrid fund क्या होते हैं, यहां पर आपको इक्विटी और डेट दोनों का आपको मिक्स मिलेगा। Equity generally as per definition 65 to 80% रहता है और डेट 20 टू 35% रहता है। बहुत सारे एएमसीज के Aggressive hybrid fund भी है। आज हम बात कर रहे हैं DSP equity and debt fund की। पुराना फंड है, 1999 में से है, मतलब 25 साल से ऊपर की हिस्ट्री हमको देखने को मिल रही है। 10,320 करोड़ का एयूएम है जब ये मैं वीडियो बना रहा हूं। मिस्टर अभिषेक और मिस्टर शांतनु फंड मैनेजर हमको देखने को मिल रहे हैं इस फंड में। तो देखिए 65 टू 80% जनरली रखना चाहिए डेफिनेशन के हिसाब से। अब इस फंड का क्या करंट एलोकेशन है, ये लगभग 70% इक्विटी है और 30% डेट है। ओके, और आप खुद सोचिए कि ये एक तरीके से बहुत हद तक एसेट एलोकेशन भी कर दे रहा है। अगर कोई एग्रेसिव इन्वेस्टर हो तो जनरली हम क्या कहते हैं कि 65, 70 या 75% इक्विटी होनी चाहिए, बाकी का कुछ पोर्शन डेट में रहना चाहिए। तो एक, एक तरीके से Aggressive hybrid fund बहुत हद तक एसेट एलोकेशन का भी काम कर देता है दोस्तों। अब देखिए जो इक्विटी पोर्शन है कितना, 70% के आसपास, उसमें फंड मैनेजर ने 60% से ऊपर लार्ज कैप रखा है। ओके, और फिर मिड कैप और स्मॉल कैप जो है 38-39% का हमको देखने को मिल रहा है। तो लार्ज कैप हैवी फंड है, इक्विटी पोर्शन यहां पर 70% है और डेट भी यहां पर 30% हमको देखने को मिल रहा है दोस्तों। रिटर्न कैसे आए हैं, ये पॉइंट टू पॉइंट रिटर्न हम बात कर रहे हैं। तो यहां देखिए निफ्टी 50 तो है ही और क्रिसिल हाइब्रिड का जो 35-65 जो इंडेक्स है उसकी हम बात कर रहे हैं। 5 ईयर 17% उस इंडेक्स का रिटर्न है, फंड का है 18.13%। 3 ईयर का रिटर्न देखेंगे फंड का और इंडेक्स का ऑलमोस्ट बराबर है। 1 ईयर रिटर्न फंड का ज्यादा बेहतर हमको देखने को मिल रहा है। अब निफ्टी के साथ कंपेयर करें तो देखिए एक चीज समझना है, जब इस फंड में 25-30% डेट पोर्शन रहेगा तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा निफ्टी को बीट करना, क्योंकि वो 100% इक्विटी है, ये 70% इक्विटी है। लेकिन फिर भी आप देखिए आपको बहुत डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। आप देखिए 5 ईयर में निफ्टी का रिटर्न 19.37 है, इसका 18.13 है, मतलब 1.5% से भी कम यहां पर डिफरेंस देखने को मिल रहा है। ऑब्वियसली कम रिटर्न तो रहेगा ही, लेकिन एक और चीज समझनी है, रिटर्न एक जगह होती है, वॉलेटिलिटी एक जगह होती है। तो निफ्टी की जो वॉलेटिलिटी रहेगी, जो स्टैंडर्ड डेविएशन रहेगा फंड का, या एग्रेसिव हाइब्रिड में बहुत सारे जो दूसरे भी फंड्स हैं उनका जो वॉलेटिलिटी है किसी भी प्योर इक्विटी फंड से आपको कम देखने को मिलेगा। तो इसका मतलब क्या है, हो सकता है रिटर्न 1-2% कम मिले जो प्योर इक्विटी फंड है, खासकर जो निफ्टी के जो फंड्स हैं, लेकिन आपको वॉलेटिलिटी या रिस्क जो है कम देखने को मिलेगा। अब इंटरेस्टिंग चीज, 15 इयर्स 15 सालों का swp डेटा और एनालिसिस दो पार्ट में हमने डिस्कस किया है। पहला पे आउट इंक्रीज नहीं करके और फिर दूसरा फाइव परसेंट पे आउट इंक्रीज करके, ठीक है। तो देखिए ये है DSP equity and bond fund, okay. अब यहां पर हमने किस तरीके से डेटा को एनालाइज किया है, तो देखिए टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट आपको वन करोड़ का देखने को मिलेगा, ठीक है। और चूंकि मैंने यहां पर सिक्स परसेंट का विड्रॉवल रेट रखा है, तो मंथली विड्रॉवल कितना होगा, फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड होगा, इंटू ट्वेल्व करेंगे तो कितना होगा, सिक्स लाख, एक करोड़ का सिक्स लाख कितना होता है, सिक्स परसेंट। तो इतना विड्रॉवल रेट मैंने रखा हुआ है। तो फाइव ईयर, टेन ईयर, फिफ्टीन ईयर का डेटा है। तो चलिए मैं यहां पर फिफ्टीन ईयर के डेटा को एनालिसिस करता हूं। तो देखिए फिफ्टीन ईयर कब हुआ होगा, ये 2009 सितंबर एंड की हम बात कर रहे हैं। तब एनएवी कितने की थी, 55 की, तब हमको एनएवी देखने को मिल रही थी। अभी आप देखेंगे एनएवी भी कितनी हो गई है, 346 की एनएवी भी हमको देखने को मिल रही है, ओके। अब उस समय में 2009 जैसे कि हमने डिस्कस किया कैश फ्लो के हिसाब से जो था करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट था, और फिर आप हर महीने 50,000 बाहर कर रहे हैं। तो अभी क्या स्टेटस है हमको देख लेते हैं। तो अभी स्टेटस हमको देखने को मिल रहा है 12.56% एक्सआईआरआर रिटर्न, सिक्स परसेंट हम बाहर कर रहे हैं, ट्वेल्व परसेंट से ऊपर रिटर्न है, जो कि एक बहुत ही कंफर्टेबल लेवल हो जाता है। और अभी वैल्यू कितना है, 3.37 करोड़। तो जो कंफर्ट 2009 में था, अब 2024 में उससे भी ज्यादा कंफर्ट हमको देखने को मिल रहा है। अब एनएवी भी जो है हमको ज्यादा देखने को मिल रही है। और टोटल विड्रॉवल कितना हुआ है, 180 महीने और 90 लाख का विड्रॉवल हमको देखने को मिला है, ओके। लेकिन ये पार्ट वन हमने डिस्कस किया। पार्ट टू देखिए इन्फ्लेशन का भी एक कंसर्न रहता है, महंगाई भी बढ़ती है। तो दूसरे पार्ट में मैंने फाइव परसेंट पे आउट इंक्रीज को एनालिसिस किया है। सेम चीज, इनिशियल एक करोड़ का इन्वेस्टमेंट, फिफ्टी थाउजेंड का swp है, लेकिन फाइव परसेंट से बढ़ेगा, मतलब पहले साल फिफ्टी थाउजेंड रुपीज हर महीने मिलेगा, दूसरे साल कितना फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड मिलेगा, फिर तीसरे साल और फाइव परसेंट बढ़ेगा। वन एटी मंथ्स रिटर्न कितना आ रहा है, ट्वेल्व पॉइंट टू वन परसेंट का यहां देखने को मिल रहा है। तो जो वैल्यू है हमको टू पॉइंट फोर सिक्स करोड़ की देखने को मिल रही है। विड्रॉवल अगर आप देखेंगे वन पॉइंट टू नाइन करोड़ के आसपास हमको अभी तक देखने को मिल रहा है। अगर आप अभी देखेंगे मंथली जो खर्चा है, पहले तो फिफ्टी थाउजेंड था, अभी ये ऑलमोस्ट वन पॉइंट टू सिक्स लाख के आसपास हो गया है। इसका मतलब क्या है, अब ईयरली खर्चा कुछ पंद्रह लाख के आसपास है। तो जनरली अगर हम सिंपल थंब रूल के हिसाब से देखें, जनरली सेवनटीन टू ट्वेंटी टाइम्स होना चाहिए। तो ट्वेंटी टाइम्स तो तीन करोड़ होना चाहिए, उससे तो कम है, लेकिन लोअर रेंज के आसपास में वैल्यू देखने को मिल रही है। तो अभी जो विड्रॉवल है कुछ सिक्स पॉइंट वन, सिक्स पॉइंट टू परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा है। अगेन सिक्स से कम हो या फाइव के आसपास हो तो ज्यादा बेहतर है, बट अभी फिलहाल इस डेटा के हिसाब से सिक्स थोड़ा ऊपर देखने को मिल रहा है। अगेन अलार्मिंग नहीं है। अलार्मिंग कब होता है, जब सेवन परसेंट या सेवन पॉइंट फाइव परसेंट हो जाए। अब आने वाले टाइम अगर रिटर्न अच्छा आता है तो सिक्स परसेंट से नीचे भी हो सकता है। अब ऐसे केस में जो भी कस्टमर रहे होंगे, अगेन ये तो हाइपोथेटिकल सिनेरियो है, तो वो क्या कर सकते हैं, एटलीस्ट कुछ समय के लिए जो फाइव परसेंट का जो इंक्रीज है उसको कम करने का भी प्लान कर सकते हैं दोस्तों। अब रिस्क मैनेजमेंट कैसा है फंड का, तो देखिए यहां पर जैसे कि एक एडवांटेज क्या है, चूंकि बॉन्ड पोर्शन यहां पर आपको देखने को मिलेगा तो वॉलेटिलिटी कम रहेगी प्योर इक्विटी फंड से। अब वॉलेटिलिटी अगर आप देखेंगे, आप जो वैल्यू रिसर्च से मैंने डेटा लिया है उनका जो बैलेंस फंड है उसके कंपैरिजन में थोड़ा कम देखने को मिल रहा है, बट एग्रेसिव हाइब्रिड की जो कैटेगरी है उसके हिसाब से वॉलेटिलिटी थोड़ा ज्यादा देखने को मिल रहा है। शार्पे रेशियो अगर आप देखेंगे, शार्प रेशियो देखेंगे तो थोड़ा ज्यादा हमको देखने को मिल रहा है, जो कि अच्छी बात है, लेकिन किसका वैल्यू रिसर्च का जो बैलेंस टीआरआई है उसके कंपैरिजन में, लेकिन जो एग्रेसिव हाइब्रिड जो इंडेक्स है उसके कंपैरिजन में कम है। तो रिस्क आप यहां पर मीडियम से अच्छे की तरफ मान सकते हैं, कुछ अलार्मिंग खराब नहीं है लेकिन कुछ ब्रिलियंट भी नहीं है, आप गुड जैसा मान सकते हैं जो रिस्क मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं। तो लास्ट में बेंचमार्क को उन्होंने बीट किया हुआ है और निफ्टी से भी आप देखेंगे लॉन्ग टर्म में रिटर्न कुछ टू परसेंट के अंदर में ही थोड़ा कम देखने को मिल रहा है। रिस्क पैरामीटर्स ओके हमको देखने को मिल रहे हैं। इस फंड में एक जो पॉजिटिव है कि जो फंड हाउस है वो स्ट्रांग है और टीम जो है वो हमको स्ट्रांग देखने को मिल रही है। लेकिन आने वाले टाइम में यही देखना है कि जो फंड मैनेजर का जो थॉट प्रोसेस है, क्या एक्स्ट्रा अल्फा वो क्रिएट कर पाते हैं कि नहीं। अभी जो अल्फा क्रिएट हो रहा है, यस अभी हमको ठीक ठाक अल्फा क्रिएट करने को देखने को मिल रहा है, बट यस अगर लॉन्ग टर्म में अगर थ्री फाइव परसेंट का अगर और बड़ा अल्फा हमको देखने को मिले तो एक पॉजिटिव हो जाता है। और सोच लीजिए कोई भी हाइपोथेटिकल जो एग्जांपल हमने लिया जिसका फाइव परसेंट जो इंक्रीज कर रहे हैं, तो हो सकता है अगर अच्छा रिटर्न आए तो एक और कंफर्टेबल रिटर्न उनको मिल सकता है दोस्तों। लास्ट में अब आपकी बात करते हैं और SWP की बात करते हैं। अब हम एसआईपी की तो बहुत बातें करते रहते हैं, हर महीने इन्वेस्ट करिए, लेकिन दस, पंद्रह, बीस साल जब हो जाएंगे, जब आप रिटायरमेंट के पास आएंगे, तो SWP आपका regularincome का भी सोर्स साधन हो सकता है दोस्तों। और SWP के लिए आइडियल फंड, अगेन ऐसा कुछ नहीं है, रूल नहीं है कि यही फंड होने चाहिए, लेकिन आइडियल फंड हाइब्रिड फंड्स होते हैं, चाहे वो मल्टी एसेट फंड हो, बैलेंस्ड एडवांटेज फंड या एग्रेसिव हाइब्रिड फंड, क्योंकि मार्केट ऊपर नीचे होती रहती है। अभी तो देखिए बुल मार्केट है, लास्ट 2023 2024 में मार्केट नीचे गई है तो बहुत ही कम समय हुआ है, लेकिन अब हमने जैसे पुराने टाइम की अगर मैं बात करूं, चाहे 2013 का टाइम हो या इवन 2018 बहुत रिसेंट में देखूं या 2020 में, मार्केट नीचे जाती है, ओके। अब उस टाइम में हमको वोलेटिलिटी कम हो, इंपैक्ट कम हो, तो इसीलिए जो हाइब्रिड फंड्स हैं हमको एक हेल्प जैसा कर देते हैं और उसके लिए और SWP इंटरेस्टिंग हो जाता है। तो अगर आप moderate to high risk appetite वाले इन्वेस्टर हैं तो एग्रेसिव हाइब्रिड या बैलेंस्ड एडवांटेज या मल्टी एसेट को आप स्टडी कर सकते हैं। मॉडरेट क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि देखिए अगर जो कंजर्वेटिव या बिल्कुल लो रिस्क इन्वेस्टर होंगे वो क्या करेंगे कि भाई ये मेरा सोच लो एक करोड़ रुपया है, मैं तो इसको एफडी में डाल दूंगा या सेविंग अकाउंट में डाल दूंगा, मुझे रिस्क लेना ही नहीं है। वो तो डेट फंड को भी शायद हाथ ना डाले। लेकिन जो थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं, थोड़ा चाहते हैं कि मुझे रिटर्न 10-12% के आसपास मेरा लॉन्ग टर्म का मेरा एक्सपेक्टेशन हो, क्योंकि इक्विटी पोर्शन है, डेट पोर्शन है, एक्सपेक्टेशन 10-12% का यहां पर रह सकता है। एटलीस्ट हम अगर पास्ट के डेटा को अगर हम देखते हैं तो, फ्यूचर का तो हमको नहीं पता, बट यस एक्सपेक्टेशन तो रहेगी कि एटलीस्ट जो इन्फ्लेशन है उसको बीट कर सके, जो बैलेंस्ड एडवांटेज या जो Aggressive hybrid fund है उनके बारे में हम बात कर रहे हैं दोस्तों। लास्ट में mutual fund investing goal based होनी चाहिए और उसके लिए रेगुलर गाइडेंस और portfolio review जरूरी है। और यहां पर मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं। मेरा नाम दीपक है, मैं AMFI registered हूं और चार्टर्ड financial गोल प्लानर भी हूं। मेरा प्रेजेंट लोकेशन अहमदाबाद गुजरात है, लेकिन ऑल ओवर इंडिया में क्लाइंट्स हैं। पास्ट में मैं एक्स वेल्थ मैनेजर और बैंकर रह चुका हूं और यहां पर हम एक free personalised mutual fund related consultation plan कर सकते हैं, जिसके लिए मैंने Google form की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है दोस्तों। आपका इन्वेस्टमेंट प्लान स्मार्ट होना चाहिए, क्यूरेटेड होना चाहिए और गोल बेस्ड होना चाहिए। गोल कुछ भी हो सकते हैं, रिटायरमेंट का गोल हो सकता है, swp गोल हो सकता है, बच्चों की एजुकेशन, फॉरेन वेकेशन, घर खरीदना, ये सब गोल हो सकते हैं। तो ये गोल आप किस तरीके से इन्हें प्लान्ड वे आप पा सके उस पर हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। जो हमारे क्लाइंट होते हैं उनका हम रेगुलर portfolio review भी करते हैं दोस्तों। हमारा फोकस रहता है एग्जीक्यूशन पर, रीबैलेंसिंग एसेट एलोकेशन और जो क्लाइंट्स हैं उनका रेगुलर portfolio पर। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू जरूर मिलेगी। अगर आप अपने गोल को पाने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो लिंक मैंने दी हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिसे आप भरकर कंसल्टेशन कॉल कर सकते हैं। Thank you आपके कीमती समय के लिए। धन्यवाद दोस्तों।